हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका इडुटेडिया पे मैं प्रमीन कुमार आप लोग का स्वागत करता हूँ आज के इस नए वीडियो में कारेपालिका, बिधाईका, एउन्याईपालिका कई दोस्तों ने कॉमेंट किये थे कि इस चीजों में हमें बेसिक समझ की जरूरत है तो मैं उन्हीं चीजों को जो हमारे कंस्ट्यूशन में ये तीनों वर्ड यूज आते हैं या फिर हमें जो कंस्ट्यूशन की पढ़ाई करते समय इनमें confusion create होता है तो इनको हम particular उप से एक दम divide कर देंगे कि कैसे पढ़ें समझे कि कारेपालिका को बिलकुल अलग तरीके से विधाईका को अलग और नयापालिका को अलग और जहां जहां इसमें objective बनते हैं उनको समझने का प्रयास करेंगे और कैसे इसको पढ़ाई करेंगे उसको समझने का प्रयास करेंगे तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं इस chapter को जिसका नाम है कारेपालिका, विधाईका एवं नयापालिका सबसे पहले भारत में जो है वो संसद्य विवस्था पनाईगी और जो सम्विधान बनाए गया उसमें तीन तरह से कारे करने वाले तीन अंग बनाए गये एक कारेपालिका, दूसरा विधाईका और तीसरा नयापालिका सबसे पहले समझते हैं कारे पालिका कौन है और इनका कारे क्या होता है तो भारत में क्या है वीधी या किसी भी प्रकार का कानून बनाने का कारे वीधाईका का होता है वीधाईका का मतलम ही होता है वीधियक बनाना विधियक यानि बिल कोई भी बिल बनाने की सक्ती किसके पास है विधाईका की पास होती है और इस बिल को लागू करने तथा एक्सक्यूट करने की सक्ती कारेपालिका की पास होती है तो बिल बनाना यहां है उसे लागू करने की सक्ती किसके पास है कारेपालिका की पास है और यदि इसे लागू करने में कोई समस्या आती है किसी परकार की न्याइक चुनोती आती है या फिर कोई इसका उलंगन करता है तो उसके सजा का प्रावधान अर्थात न्याइक की विवस्था करने की सक्ती न्याइपालिका की पास है तो ये कारेपालिका में कौन-कौन आएंगे, विधाईका और कारेपालिका में कौन-कौन आएंगे, और न्याईपालिका में कौन आएंगे, इसी चीज़ को हम लोग समझने का प्रयास करेंगे. सबसे पहले आते हैं कारेपालिका को देखते हैं कारेपालिका जो कारे को चलाते हैं हमारे यहां आपको पता होगा कि दो अस्तर पर सरकार बनाया जाते हैं एक केंदर अस्तर पर और एक राजी अस्तर पर तो केंदर अस्तर पर सरकार में कारेपालिका में कौन-कौन है, राज अस्तर पर कौन है, उसको समझते हैं, केंदर अस्तर पर, राज अस्तर पर, केंदर अस्तर पर, सबसे प्रमुख होता है कारेपालिका का राष्ट पती, प्रेशिडेंट नाहिकेवल केंदरस्तर पर बलकी पूरे भारत के कारेपालिका का अगर सबसे हेड माना जाता है तो किसे माना जाता है राष्टपती दूसरे रूप में आते हैं उप राष्टपती तीसरे में आ जाते हैं हमारे प्रधान मंत्री और परधान मंतरी को वास्तविक हेड कहा जाता है Actually में हमारे यहां राष्टपती को बहुत सारी सक्तियां दी गई है लेकिन इन सक्तियों का प्रियोग परधान मंतरी के माध्यम से किया जाता है इसलिए इन्हें कारेपालिका के नामित सक्ती और इन्हें कारेपालिका का वास्तविक सक्ती का हकदार माना जाता है और परधान मंतरी के नियंतरन में काम करता है मंतरी परिशद तो ये सभी क्या हो जाते हैं? कारेपालिका के अंग हो जाते हैं ये केंदरी ये अस्तर पर अब मंत्री परिशद में क्या तो बहुत तीन तरह के मंत्री होते हैं दोस्तों एक कैबिनेट मंत्री एक राज्य मंत्री और एक उप मंत्री ये तीनों मंत्री भी कारेपालिका के ही अंग होते हैं इसके अलाबा मन्त इस कारेपालिका को समझेने के लिए आपको एक चीज और ध्यान रखना से जो 60 या 62 साल की आयू के लिए चूने जाते हैं आईए सव्धिकारी बगरा को देखते हैं, वो क्या होते हैं, नियमित होते हैं, उन्हें जॉब दिया जाता है, उन्हें जॉब लेटर मिलता है और वो फिक्स होते हैं, तो वैसे अधिकारी गन, जो एक निश्चित सीमा, यानि लगभग 60 वर्षो की आयू तक के लिए कारेक और ये जो नहीं मुत्ते हैं seus प्राष्ये प्रिष्ट का करने जाते हैं और यह उस्थाई में अस्थाइब्यकों ने रिकें व्यक्निंस दोस्तों यहां राज्य में भी करें मोख सकते हैं राज्येइपाल मुख्य मंतरी मंतरी परिशद ये क्या हो गए है राज्य के कारेपालिका हो गए और यहां हमने देखा था केंदर के ये राज्य में अस्थाई कारेपालिका है ये केंदर में अस्थाई कारेपालिका है अस्थाई कारेपालिका दोनों जग़ा होते हैं और वो अधिकारी कन होते हैं जो अधिकारी के रूप में सेवा देते हैं सचीब के पद पे होते हैं ये सब क्या होते हैं अस्थाई कारेपालिका क्या अंग होते हैं ठीक है दोस्तों तो चलिए अब हम लोग इसकी और बढ़ते हैं अब इसी अस्थाई कारेपालिका या अस् है कितने बार चुने जा सकते हैं सपत कोदनी राता है तो ये सब बाड़ी-बाड़ी से आपको राष्टपती चेप्टर फिर उपराष्टपती फिर परधान मंत्री मंत्री परिशत फिर राजे में आएंगे तो राजेपाल मुख मंत्री आदी ये क्रमशा आपको पढ़ना पढ़ेगा तब जाकर कारेपालिका पूरी तरह से आपको समझ वे आएगा फिलाल हमने एक बेसी के स्ट्रॉक्चर समझा कि किस प्रकार से अस्थाई और अस्थाई में कारेपालिका भी भाजित है केंद्र और राजे के कारेपालिका का हेड राजेपाल होता है और केंद् मैंने पढ़ायत है especially सूचियों में कि तीन प्रकार की सूचियां है केंदर सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची तो जो केंदर सूची है उन विश्यों पर जब विधी बनाने की बात आती है तो वो किसके द्वारा बनाए जाता है केंदर द्वारा जो राज्य सूची की विश्य है उस पर कानून बनाने का मुख्य अधिकार किसको है राज्य को और जो समवर्ती सूची है उनमें दोनों बना सकते हैं तो ये जो केंदर में या राज्य अस्तर पर विधाई का काम करता है वो उनका मुख्य काम होता है विधी बनाना विधी बनाने के लिए कें सांसद के दो अंग होते हैं लोक्षभा तथा राज्यसभा और ये दोनों सदन मिल करके कोई भी बिध्यक तयार करते हैं और इसी सदन के मेंबर को हम लोग क्या बोलते हैं विधाय का केंदरिये अस्तर पर जो ये इसके मेंबर और इसके मेंबर होते हैं वास्तों में उसे सां राज्य अस्तर पर आते हैं तो विधान मंडल में भी दो अस्तर देख सकते आप और इसमें आप देखेंगे विधान सभा और देखेंगे विधान पडिशद विधान सभा सभी राज्यों में अनिवारे होता है ये जितने भी हमारे अभी राज दिखाई दे रहे हैं 29 राज् सित्परदेश, दिल्ली एवं पुदुचेरी में भी बिधान सभा है, लेकिन बिधान पड़िसद जो होता है, वो सभी राज्यों में अनिवारे नहीं है, यह डिपेंड करता है उस राज्य पर कि क्या वो बिधान पड़िसद रखना चाहते हैं या नहीं, यह बिधान अस्तर पर बिधान मंदल बिधाईका काम करते हैं और इसके मेंबर सांसद कहलाते हैं जब इसमें आते हैं तो Member of Legislative Assembly, Member of Legislative Council यह हम बिधान मंदल के अस्तर पर देखते हैं और यहां MP सांसद के अस्तर पर देखते हैं जो लोगशभा और राजशभा में होते हैं अब matter फस्ता है कि प्रधान मंत्री तो यहां भी होते जैसे अभी नरेंद मोदी जी हैं तो वो लोगशभा के मिंबर हैं और नरेंद मोदी जी यहां प्रधान मंत्री लोगशभा के सदस होने के नाते वो बिधाईका के भी अंग होते हैं और जब यहां वे कारेपालिका के र जो मंतरी बनते हैं ये मंतरी बनने के बाद कारेपालिका कांग बन जाते हैं और जब तक मंतरी नहीं है तब तक क्या होते हैं बिधाईका कांग बन जाते हैं तो एक ही वेक्ती कारेपालिका भी हो सकता है उसी समय और बिधाईका भी हो सकता है जब वह संसद में बिल पास करन जैसे सरकार पक्ष के कई मिंबर कारेपालिका के साथ काम करते रहते हैं जो बिपक्ष में बैठे लोग होते हैं वो केवल बिधाईका के रूप में ही काम कर पाते हैं तो इस तरह से बिधाईका के सदसे कारेपालिका के भी मिंबर हो सकते हैं ये हमेशा आपको याद रखेंगे कि बिधाईका और कारेपालिका में एक बॉंडिंग चलता रहता है। इसके मेंबर इसके भी मेंबर है और इसके मेंबर इसके भी मेंबर है। और बिधाई का कौन कौन थे? कारेपालिका कौन कौन थे? इसे हम लोग ने आसानी से समझ लिए. अब आते हैं नियाईपालिका क्यों. तो कानून विवस्था को सही रूप से चलाने के लिए या फिर उसका कोई उलंगहन करता है तो उसके दंड के प्रवधान के लिए ही इस विवस्था को एक ही करित नियाईपालिका कहते हैं. जैसे हमारे यहां सबसे उपड़ी अस्तर पर जो नियाले है वो है सुप्रीम कोट. फिर उसके नीचले अस्तर पर आते हैं हाई कोट. और फिर उसके नीचले अस्तर पर आते हैं तो डिष्टी कोट या जो सत्र नियाले हम लोग काते हैं वो आ जाते हैं तो इस तरह से ये न्याय पालिका का एक क्रमिक चरनवन स्रिंखला है जिसे हम लोग एक ही क्रित न्याय पालिका काते हैं अब इसमें ये केंदर और राजे वाली बात नहीं होती, ऐसा नहीं है कि केंदर का कोट है सुप्रीम कोट और राजे का कोट है हाई कोट, ऐसा नहीं है, राजे अस्तर पर सबसे बड़ा न्याला है उच्छ न्याला है, लेकिन केंदर अस्तर पर सबसे बड़ा न्याला है सु पिसले को आप नहीं मानते हैं, तो यहां पील कर सकते हैं, यहां को नहीं मानते हैं, तो यह एक एक ही कृध है, स्वतंत्र है, और निस्पक शुरूप से काम करती है। आपको मैंने एक अनुछेद परहाय था, अनुछेद पचास, याद होगा राज के नीती निर्देशक तत्तों में, जिसमें मैंने बताया था कि अनुछेद पचास काता है न्यायपालिका और कारेपालिका का प्रिथक करण, यहां बिधाईका और कारेपालिका आपस में जु दोनों एक दूसरे से साथ काट रखेंगे तो किसी भी कीमत पर निस्पक्ष न्याय नहीं हो पाएगा नहीं सरकार पर न्यायपालिका किसी परिस्थिती में अच्छे काम करने के लिए दबाब बना पाएगी तो इसलिए अगर ये दोनों एक दूसरे से अलग रहके काम करते हैं तो जनता की भलाई अधिक हो पाती है और जो लोग कल्यानकारी राजी की अस्थापना की बात हम करते हैं हमारे सम्मिधान में वो पूरा हो पाता है इसलिए अनुछेद पचास के तहट न्यायपालिका और कारेपालिका के पिथक करन की बात की गई है तो ये आपको समझ में आया होगा कि कारेपालिका कैसे काम करता है बिधाईका का क्या काम होता है और न्यायपालिका का क्या काम होता है इसमें केंदर अस्थर पर भी बिधा इसे केंदर या राजे में नहीं बाटा जाता बलकि ये क्रमिक स्रिंखला में ये काम करते हैं ठीक है और सब के काम एक दूसरे को सपोर्ट करना है और फाइनली ये तीनों अस्तंभ मिलकर इस तरह से भारतिये लोकतंत्र की रीड बनते हैं एक कारेपालिका, वीधाईका और न्यायवालिका और आपने पढ़ा होगा कि लोकतंत्र का चौथा अस्थम जो है वो मिडिया को कहा जाता है तो ये तीन अस्थम ये हैं जिनके उपर हमारा लोकतंत्र टिका हुआ है तो उमीद करते हैं कि ये आपको समझ में आ गया होगा आ आने वाले वीडियोज में हम लोग इसे चेप्टर वाइस पढ़ेंगे यहाँ पे जैसे कारेपालिका के अंदर राश्ट पती उपराश्ट पती परदान मंत्री को पढ़ेंगे फिर राज्य के कारेपालिका फिर वीधाईका में केंदर का वीधाईका राज्य के वीधाईका और फिर नयायपालिका में सुप्रीम कोट और हाई कोट इस तरह से क्रमिक रूप से इसे चेप्टर वाइस पढ़ेंगे और इन चेप्टरों से जो भी अब्जेक्टिव आते हैं उसे आसानी से आप बना पाएंगे उमीद करते हैं कि ये पूरा का पूरा कॉंसेप्ट समझ में आ गया होगा अगर समझ में आ गया है तो दोस्तों लाइक सब्सक्राइब और अपने मित्रों को इसे सेर करना ना भूले चलिए इडूटेरिया के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद आपका अपना प्रवीन कुमार